नमस्कार, jaipurthepinkcity चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के एपिसोड में हम देखेंगे कि vastu के अनुसार छत पर पानी का स्टोरेज करते समय किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। vastu के अनुसार छत पर पूर्व और उत्तर दिशा में पानी का स्टोरेज नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि ऐसे में इन दिशाओं का भार बढ़ जाता है, जो कि vastu के अनुसार ठीक नहीं माना जाता है। यह भार आर्थिक कठिनाइयों यानी कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का कारण बनता है। छत पर पूर्व या उत्तर दिशा में पानी का स्टोरेज करना ही पड़े तो दक्षिण और पश्चिम दिशा में कुछ कंस्ट्रक्शन वगैरह करवाकर इन दिशाओं में भार जरूर बढ़ाया जाना चाहिए। पानी की टंकियों को सीढ़ियों पर बनी छत या गुमटी पर रखा जा रहा है तो गुमटी ठीक दक्षिण या ठीक पश्चिम दिशा में बनी होनी चाहिए। सभी टंकियों के भार को एक ही स्थान पर केंद्रित करके रखने की जगह इनके भार को अलग-अलग उपयोग के हिसाब से अलग-अलग जगहों पर बांट देना चाहिए। किचन से जुड़ी टंकियों को पूर्व में रखा जा सकता है, जबकि बाथरूम और टॉयलेट से जुड़ी टंकियों को पश्चिम या दक्षिण में रखना ठीक होता है। दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व के कोनों पर पानी की टंकियों को रखने से जहां तक हो सके बचना चाहिए। vastu के अनुसार यह ठीक नहीं होता है। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐसे ही यूजफुल टिप्स देखने के लिए बहुत सारे वीडियोस के लिंक्स दिए गए हैं। आप इन्हें क्लिक करके ऐसी ही बहुत सी इंपॉर्टेंट जानकारियां हासिल कर सकते हैं। ऐसे ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारे चैनल jaipurthepinkcity को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।